हेलो फैंस वेलकम टू शमाधान एड्यूकेशन मंडी परसत वीडियो दो हजार अठारा फर्मासिस्ट एजी टी ये भरतिया दिन पे दिन डिले होती जारी है मंडी परसत की डीवीडेट जारी होनी है फर्मासिस्ट की ज्वानिंग होनी है वीडियो दो हजार अठारा की परिच्छा दिती जारी होनी है एजी टे का विग्यापन जारी होना है लेकिन इस आयुग में बगेर धरने के कोई काम नहीं होता है इस आयुग में बिग्यापन से लेकर जौनिंग तक अभ्यर्टों को धरना देना पड़ता है आयुग से सासन से एक जानकारी निकल के आई है कि आयुग में चर्चा हो रही है जिन भर्थों के अभ्यर्थी ज्यादा दवाव बना रहे हैं उन भर्थों को पहले पूरा किया जाए तो इसको लेकर आयुग में चर्चा हो रही है इसलिए अभ्यर्थों को धरना देना होगा बगैर धरने के कुछ होने वाला नहीं है आयोक के उपर, सरकार के उपर दवाव बनाना पड़ेगा आप भी जानते हैं, बहुत अच्छे जानते हैं अब भेर्टू को विग्यापन से लेकर जानिंग तक धर्ना देना पड़ता है हर एक प्रिक्रिया के लिए अब भेर्टू को धर्ना देना पड़ता है बगेर धरने के इस आयुक में कोई काम नहीं होता है। मंडी परसत भरती पर आयुक का बिल्कुल भी ध्यान नहीं है। हमेशा नया बहाना सुनने को मिलता है। लेकिन अब कोई बहाना नहीं सुना जाएगा इसलिए 12 सेप्टमबर को सुबह 10 बजे तक मंडी परसत के सभी अ आयुक चलेंगे और 13 सेप्टमबर को सीयम आवास पहुचना है। सुबह 7 बजे तक सीयम आवास पहुचना है और 12 सेप्टमबर को सुबह 10 बजे तक आयुक पहुचना है। और 13 सेप्टमबर को ही फर्मा सिष्ट के अभ्यारती भी सीयम आवास पहुच रहे हैं और ये आरपार की लड़ाई है करो या मरो क्योंकि घर बैठे कुछ होने वाला नहीं है घर से बहार निकलना पड़ेगा अपने हक के लिए खुद आगे आना पड़ेगा कोई और नही 2018 के अभ्यारती चाहते हैं कि ये परिच्छा दिसंबर तक करा दी जाए तो वीडियो 2018 की सभी अभ्यारती 13 सेप्टमबर को सुबह साथ बजी तक सीयम आवास पहुचे AGTA के अभ्यारती मेरे बात ध्यान से सुने जानकारी मिली है कि वन दरोगा का भर्ती बिग्यापन पहले जारी किया जाएगा और वन दरोगा का भर्ती बिग्यापन इसी महिने जारी होना है तो AGTA के अभ्यारती हार कर घर ना बैठे 13 सेप्टमबर को सुबह साथ बजे तक सीयम आवास पहुचे यदि आप चाहेते हैं कि भर्ती बिग्यापन जल जारी किया जाए तो अपनी बात को सीयम तक पहुचाना है हर हाल में पहुचाना है इसलिए इस वीडियो को जादा जादा स्यार करें जादा जादा अभ्यारतो तक इस बात को पहुचाएं मंडी परसाद वीडियो 2013 AGTA Pharmacist सभी अभ्यारती मेरी बात ध्यां से सुनें कान खोल के सुनें आग खोल के देखें और इस वीडियो को बैठ के देखें अब सौने का वक्त नहीं है घर बैठने का वक्त नहीं है सब अभ्यरती जाग जाए और घर से बाहर निकले ये जिन्दिकी का सवाल है कोई भी अभ्यरती यहां 20 साल का नहीं है सबी समझदार है हम सब कब तक माबाप के पैसों पर जिन्दा रहेंगे कब तक वही घिसी पिटी जिन्दिकी जीते रहेंगे एक नौकरी की बज़े से जिन्दिकी रोग गई है इसी एज में कुछ लोग इतना आगे निकल गए हैं और हम सब आज वही गिसी पिटी जिन्द की जी रहे हैं माबाप से पैसे मांगने में सरम आते क्या आपको नहीं आती मुझे तो आती है आपको भी आती होगी लेकिन फिर भी आप सपोर्ट नहीं करेंगे घर से बाहर नहीं निकलेगे सबी गल्स ध्यान से सुनें कान खोल के सुनें और बार बार सुनें क्या आपकी कोई responsibility नहीं है क्या आपके कोई सपने नहीं है कब तक अपने सपनों को दबा कर रखोगी कब तक अपने माबाप को परिशान करोगी आपके माबाप ने इतना पढ़ा लिखा कर आपको इस काबल बना दिया कि आप अपने पैरों पर खड़ी हो सको आप इस बात को क्यो समझनी कोईसिस नहीं करती हो आपको इसलिए पढ़ाये लिखाया गया है कि आप अपने पैरोपक खड़ी हो सको आपको किसी की जुरत ना पड़े आप अपने सपने खुद पूरी कर सको इसलिए आपको भी सहयोग करना होगा आपको भी सपोर्ट करना होगा ऐसा नहीं है कि सित बॉइस को आना है और एक जिन्द की जीने के लिए पैसों की जुरत होती है एक नौकरी की जुरत होती है और एक नौकरी के लिए हमें ये संगर्स करना होगा अपने हक के लिए मंडी परचक, फर्मसिस्ट, वीडियो दो हजार अठारा, एजी टिये, सभी अभ्याट्यों को, गल्स हो या ब्वाइस, सभी को 13 सेप्टमबर को सुभई 7 बजे तक सीएम आवास पहुचना है और हर हाल में पहुचना है किसी का कोई बहाना नहीं चलेगा, गल्स को भी आना है, क्योंकि गल्स को भी सेप्ट डिपेंड बनना है, अपने सपने खुद पूरे करने है, किसी और पर डिपेंड नहीं रहना है अपने माबाप के सपने पूरे करने हैं अपने परवार के लिए अपने माबाप के लिए करना है तो आपको भी सहयोग करना होगा आपको भी सपोर्ट करना होगा 13 सेप्टमबर को सभी गल्ज सभी वाइस को सुभई 7 बजे तक हर हाल में CM आवास पहुचना है और मंडी परसत के अभ्यर्टू को 12 सेप्टमबर को आयोग पहुचना है और 13 सेप्टमबर को CM आवास पहुचना है बार बार मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, निवेदन कर रही हूँ सभी को सहयोग करना पड़ेगा जब तक संख्या नहीं होगी आप भी जानते हैं, बात नहीं सुनी जाती है, पुलिस आ जाती है, भारी संख्या में पुलिस फोर्स आ जाती है और अभ्यर्टू की संख्या कम रहती है, तो अभ्यर्टू को भगा दिया जाता है इसलिए ज्यादस ज्यादस संख्या जरूरी है आप सभी के साथ की जोरत है प्लीज सभी इस वीडियो को ज्यार करें ज्यादस ज्यादस अभ्यर्दों कर पहुंचाएं जिससे ज्यादस ज्यादस अभ्यर्दों को एक चुट किया जा सकें तो वीडियो को मैं यहीं समात करती थेंक यू जाहिन जाभारत